शुक्रवार की सुबह जहां हर किसी के लिए आम रही होगी, वहीं अनिल देशमुख के लिए शुक्रवार की सुबह काफी मुसीबत भरी साबित हुई। एक महीने बाद दूसरी बार प्रवर्तन निदेशालय ने शुक्रवार को महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के घर छापा मारा। ED की टीम भारी संख्या में पुलिस और केंद्रीय पुलिस बल के साथ देशमुख के आवास पर पहुंची, जिससे मामले में और कड़ी कार्रवाई की अटकलें तेज हो गई। बता दें कि भ्रष्टाचार का आरोप लगने के बाद राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता ने अपना पद छोड़ दिया था। प्रवर्तन निदेशालय ने महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ धन शोधन के एक मामले की जांच के सिलसिले में nagpur और मुंबई स्थित उनके परिसर पर शुक्रवार को तलाशी ली। अधिकारियों ने बताया कि धन शोधन की रोकथाम कानून के प्रावधानों के तहत छापे मारे गए। उनके परिसर में शुक्रवार को तलाशी चल रही है। अधिकारियों ने बताया कि धन शोधन की रोकथाम कानून के प्रावधानों के तहत छापे मार रही है और देशमुख के nagpur स्थित आवास पर भी छापे मारे जा रहे हैं। केंद्रीय जांच एजेंसी ने सीबीआई की एक प्राथमिक का अध्ययन करने के बाद पिछले महीने देशमुख और अन्य के खिलाफ धन शोधन की रोकथाम कानून के तहत एक आपराधिक मामला दर्ज किया था। सीबीआई ने बंबई उच्च न्यायालय के आदेश पर एक मामला दायर करने के बाद प्रारंभिक जांच की थी, जिसके बाद ED ने मामला दर्ज किया। उच्च न्यायालय ने सीबीआई को मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह द्वारा देशमुख के खिलाफ लगाए गए रिश्वत के आरोपों की जांच के लिए कहा था। इस कार्रवाई के बाद इस कार्रवाई के बाद अनिल देशमुख की मुश्किलें तो बढ़ी, लेकिन वही ये अंदेशा जताया जा रहा है कि अनिल देशमुख की गिरफ्तारी भी इस कार्रवाई के बाद हो सकती है। वहीं देशमुख पर हुई इस कार्रवाई का राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की तरफ से तीव्र निषेध किया जा रहा है, जिसके चलते श्रद्धा बंगले के सामने राष्ट्रवादी की ओर से विरोध प्रदर्शन किए जाने की बात भी सामने आ रही है। बता दें कि अनिल देशमुख nagpur में नहीं है।